एक तरफ मोदी और दूसरी तरफ पूरा कपूरा इंडिया गठ बंदन और वहां केज रिवाल का नया ठिकाना तिहाल का बैरत लोग सभ़ चुनाओ की ये फाइट इतनी ज्यादा दिल्चस्प हो जाएगी शायद किसी ने सोचा भी नहीं होगा लेकिन भ्रष्चाचार के खलाफ आवाज उठाते हुए सत्ता में आने वाली आम आदमी पाठी कब इसी भ्रष्चाचार के आरोप में लगातार घिरती चली गई किसी को पता ही नहीं चला और इसलिए अब सवाल ये है कि क्या राज्यों में सिर्फ उटवल के बावजूद एकता का बखान करने वाला ये इंडिया गठ बंदन क्या सच में लोगतंत्र को बचाने की कवायद में है या खुद के अस्तित्व को ऐसे कई सारे सवाल हैं जिनका जवाब जानने की कोशिश करते हैं और शुरू करते हैं बात चनावखी अब सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहती हूँ कि अरविंद केजरिवाल अब 15 अप्रेल तक तिहार जेल में ही रहने वाले हैं ये सबसे बड़ी खबर है आज की रात केजरिवाल की कुछ ऐसी है जिसका कभी उन्हें अंदाजा भी नहीं रहा होगा जेल का खाना पढ़ने को बस कुछ किताबे और चारो तरफ एक ऐसी दीवार जिसे वो फिलहाल तो नहीं लांग सकते और वो जगा होगी तिहार का जेल नंबर दो आपको मैं ये भी बता दूँ कि एडी ने उनकी कस्टिडी नहीं मांगी लेकिन उन पर आरोप ये लगाया कि अर्विंद केजरिवाल जाच में सयोग ही नहीं कर रहे है अब एक बात जो सबसे ज़्यादा चौका देने वाली थी वो ये कि अर्विंद केजरिवाल ने आतिशी और सौरब भार्दवाच को भी लपेटे में ले लिया यानि कि एडी की सूत्रों ने दावा किया है कि केजरिवाल की तरफ से ये कह दिया गया है कि विजय नायर आतिशी और सौरब भार्दवाच को ही रिपोर्ट करते थे फिर क्या था इसके बाद एक सियासी भूचाल आ गया केजरिवाल की जेल में जाने के बाद अगर सबसे ज़्यादा कोई मुकरता से दिल्ली की सरकार को बाहर चला रहा था तो वो ये दोनों चेहरे थे आतिशी और सौरब भार्दवाच अब मैं आपको बताओ शाज़्या इल्मी ने तो ये तक कह दिया कि केजरिवाल की आदत ही यही रही है कि वो अपनों के साथ इसी तरह विश्वास घात करते हैं और अब एक और बाद जो पता चल रही है सूतरों के हवाले से नहीं बाकाइदा रिवांट कॉपी में भी इसका जिकर है कि अब उनका बयान ये है कि आतिशी मरलीना जी जो कभी मरलीना होती हैं कभी आतिशी सिंग होती हैं और सौरब भरदवाच जी बाकाइदा वो रिपोर्ट करते थे विजे नायर को विजे नायर कौन? वही मीडिया सलाकार कौन मीडिया सलाकार? जिसने बाकाइदा समीर महिंदरू से फोन करवाया था केज रिवाल जी को जिसके बारे में केजरिवाल जी ने क्या काता हाँ ही मेरा ही लड़का है सोचने वाली बाते साथियों पराने साथियों के साथ जो किया वो किया अब ने साथियों का क्या हर्ष हो रहा है और क्या हशर होने वाला है आपको बहुत जल्दी पता चल जाएगा अब आपके मन में एक सवाल इस वक्त जरूर होगा कि वो गठबंदन और एकता की बात करने वाले साथ ही अरविंद केजरिवाल के साथ इस मुश्किल वक्त में कितना खड़े हैं अब आई ये सवाल का जवाब जानने की हम कोशिश करते हैं और इसे जानने के लिए विपक्ष की रैली की जो तस्वीरे को सामने आई दिली के राम लीला मैदान से उन तस्वीरों को देखना और उनके माइने क्या हैं ये भी जान लेते हैं सबसे पहले एक तस्वीर मैं आपको दिखाती हूँ अरविंध केज्रिवाल की पत्नी है सुनीता केज्रिवाल और साथ में कौन है सोनिया गांधी ये तस्वीर देखकर ऐसा लगता है कि कोई गैन चर्चा हो रही होगी जाहिर है बात अर्विंद केजरिवाल की ही हो रही होगी और अग सुनीता केजरिवाल को कॉंग्रिस की मदद कितनी ज्यादा जरूरी है वो शायद ये बता भी रही हूँ सोनिया गांधी को लेकिन मैं आपको फिर याद दिला दूँ कि ये वही सोनिया गांधी है जो सबसे ज़ादा अगर किसी के निशाने पर रही है तो वो अरविंद केजरिवाल ही है खैर सुनीता केजरिवाल ने फिर से सब के सामने अरविंद केजरिवाल का संदेश पढ़ा एक बार वो सुनी है आज आपके अपने केजरीवाल ने जेल से आपके लिए एक संदेश भेजा है इस संदेश को पढ़ने से पहले मैं आप लेगों से कुछ पूछना चाहूंगी हमारे प्रधान मंतरी मोधी जी ने मेरे पती को जेल पे डाल दिया क्या प्रधान मंतरी जी ने सही किया क्या आप सब मानते हैं कि केजरीवाल जी एक सच्चे देशभग्त और इमानदार इंसान है क्या आप मानते हैं कि केजरीवाल जी एक सच्चे देशभग्त और इमानदार इंसान है ये बीजेपी वाले ये कह रहे हैं कि केजरीवाल जी जेल में है इन्हें इस्तीफा देना चाहिए क्या केजरिवाल जी को इस्तीफा देना चाहिए क्या उन्हें इस्तीफा देना चाहिए केजरिवाल जी को इन्होंने गिरिफ्तार कर लिया आपके केजरिवाल शेर है शेर ये ज़्यादा दिन तक उनको जेल में नहीं रख पाएंगे करोर और लोगे के दिल में पस्ते हैं केजरिवाल जिस बहादरी और सहाथ से वो देश के लिए लड़ रहे हैं कभी कई बार मुझे लगता है कि अजादी की लड़ाई में वो एक फ्रीडम फाइटर थे जो देश के लिए लड़ते लड़ते शहीद हो गए इस जन्ग में भी केजरिवाल जी को शायद भारत मा के संघर्श के लिए भेजा है अब मैं आपको केजरिवाल जी का संदेश पढ़कर सुनाऊंगी मेरे प्यारे भारतवासियों जेल से आप सब अपने इस बेटे अपने भाई का प्रनाम स्विकार कीजिए मैं आज आपसे वोट नहीं मांग रहा आने वाले चुमनाव में मैं आपसे किसी को हराने या जिदाने की बात भी नहीं कर रहा आज मैं देश के 140 करोड लोगों को एक बड़ा भारत बनाने के लिए सिहोग महांता हूं 140 करोड भारतवासियों को एक नया भारत बनाने के लिए अमंतरित करता हूं भारत एक महांदेश है हमारी संस्कृती कई हजार वर्ष पुरानी है भगवान का दिया सब कुछ है भारत में, फिर भी हम पिछडे क्यों है, हमारे लोग अनपड क्यों है, गरीब क्यों है, मैं यहाँ जेल में हूँ, यहाँ काफी समय सोचने के लिए मिलता है, रात को तूट तूटके नींद आती है, भारत मा के लिए सोचता हूँ, भारत मा बहुत दुखी है, भारत मा दर्ड में है, दर्ड से करा रही है, जब महगाई की वज़े से लोगों को दो वक्त की रोटी नहीं नसीब नहीं होती, तो भारत मा को बहुत दुख होता है, जब भारत मा के बच्चों को अच्छी सिख्षा नहीं मिलती 75 साल बाद भी सही इलाज के बिना लोग मर जाते हैं तो भारत मा बेबस और लचार महसूस करती है जब देश के कई हिस्सों में लंबे लंबे पावर कट होते हैं सड़के तूटी हैं 75 साल बाद भी हालत खराब हैं तो मा को बहुत बीड़ा होती है उस पर जब कुछ नेता सुभा शाम लच्छेधार भाशन देते हैं शान और शौकत की जिन्दगी जीते हैं अपने दोस्तों के साथ मिलकर देश लुटने में लगे हैं तो भारत मा को बहुत गुस्सा आता है ऐसे लोगों से भारत मा को सक्त नक उठाता है आईए मिलकर एक नया भारत बनाते हैं 140 करोन लोगों के सपने का भारत एक ऐसा भारत जहां हर इंसान को भर बेट खाना मिलेगा हर हाथ को काम मिलेगा कोई बेरोजगार नहीं होगा कोई गरीब नहीं होगा कोई अंपर नहीं होगा हर बच्चे को अच्छी सिक्षा मिलेगी चाहे वो अमीर का बच्चा हो या गरीब का हर भी मिमार को अच्छा इलाज मिलेगा अब ये सब कुछ ऐसे वक्त में हो रहा है जब लोकसभा चुनाओं में सिर्फ कुछ दिन रह गए है मसलन अब सारी तयारी चुनावी ही है अब सबसे पुरानी पाटी, कॉंग्रिस के सबसे युवा चेहरे हैं राहूल गांधी क्योंकि मौसम के साथ कृकिट का भी चुनाओं के साथ कृकिट का भी मौसम है तो राहूल गांधी ने कैसे EVM पर निशाना साधने के लिए कृकिट का सहारा लिया है अब वो आप देखिए कैप्टन को धरा कर मैच जीता जाता है क्रिकेट में उसको मैच फिक्सिंग कहा जाता है हमारे सामने लोकसभाग चुनाओ है अमपायर किस ने चुने नरेंद्र मोदी ने हमारे टीम में से मैच शुरू होने से पहले दो खिलाडियों को अरेस करके अंदर कर दिया तो भाईयों और बहनों ये जो चुनाओ हो रहा है नरेंद्र मोदी जी इस चुनाओ में मैच फिक्सिंग करने की कोशिश कर रहे हैं ये जो उनका चार सो सीट का नारा है ये बिना इवी एम के बिना मैच फिक्सिंग के बिना सोशल मीडिया और प्रेस पर दबाव डाल कर खरीद कर ये एक सो असी पार नहीं होने जा रहा है सब मिला कर अब देखे एक तरफ ये तमाम पाटियां है और दूसरी तरफ है देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी मैं ब्रस्टाचार पर कारवाई कर रहा हूँ इससे कुछ लोग बौखला गए है वो अपना आपा खो बैटे है और मेरे प्यारे देशवासियों मैं कहता हूँ मोदी की गारंटी कहती है में मोदी का मंत्र है ब्रस्टाचार हटाओ वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ ये चुनाओ इन दो खेमों की लडाई है एक खेमा अब एक ब्रस्टाचार हटाने के लिए मैदान में है अब एक बात तो तैह है क्योंकि मौजूदा सरकार की इस आंधी में अब जो बाकी तमाम विपक्ष हैं उनके लिए ये अस्तित्व की लडाई हो चली है यानि कि राजनितिक पंडिते कहते हैं कि सिर्फ यही मौका है अब विपक्ष को अपनी ताकत दिखानी है और इसलिए वो बार-बार ये कहते हैं कि हम एक जुटा से लडाई कर रहे हैं एक साथ अब जो मोधी के खिलाफ ये चुनाव है वो लड़ने जा रहे हैं लेकिन अलग-अलग राज्यों की क्या इस्तिती है वो आप देख सकते हैं चाहे वो बिहार की बात हो कहीं सारी ऐसी सीटे और एक नया टर्म भी अब आपको दिखाई देगा फ्रेंडली फाइट यानि कि एक ही गठबंदन का हिस्सा है लेकिन वो कह रहे हैं कि हम अपने प्रत्याशी उतारेंगे दूसरी पार्टी कह रहे हैं कि प्रत्याशी चुनाव लड़ेगा लेकिन ये तो फ्रेंडली फाइट है इसका मतलब ये है कि जो लड़ाई है या सिर्फ उटवल है उसको अच्छा नाम देने की कोशिश की गई है और वो नाम है फ्रेंडली फाइट लेकिन ये friendly fight या फिर इस वक्त जो एकता दिखाई दे रही है वो लोग सभा चुनाओ के जो नतीजे सामने आएंगे उस पर कितना असर डालती है क्या सच में इस वक्त जो भारती जनता पार्टी पूरे आश्वासन के साथिया में कहूं NDA जो 400 पार का एक बहुत बड़ा target से नतीजों का करना होगा लेकिन तब तक के लिए हर छोटी बड़ी खबर से अपडेट रहने के लिए अगर अभी तक भी आपने News 18 इंडिया की YouTube चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो अभी क्या भी कर लीजे और ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कॉमेंट करके जरूर पतायू